दोस्तों, संपूर्ण nilavanti granth के दूसरे भाग में आपका स्वागत है। वीडियो को देर से लाना हमारी मजबूरी थी। हमारे पास कई सब्सक्राइबर्स के मैसेज आए कि nilavanti granth के बारे में और वीडियो न बनाए, ये खतरनाक है और किसी की मौत भी हो सकती है, जैसे स्वामी विवेकानंद की हुई थी। पर दोस्तों, आगे आने वाली वीडियोस में हम आपको बताएंगे कि विवेकानंद से जुड़ी nilavanti granth की कहानी सच भी है या सिर्फ बकवास जो कुछ चूतिए यूट्यूबर्स ने फैला रखी है। तो आइए शुरू करते हैं nilavanti granth का दूसरा भाग। इसे सिर्फ हेडफोन लगाकर ही सुने। उत्तम सिंह ने अपनी डायरी के पृष्ठ आठ पर जो लिखा था वो बेहद दिलचस्प था। उसमें कौवे से बात करने के तांत्रिक प्रयोग थे। उन तांत्रिक प्रयोग को करने से कौवा मानव से उसी की भाषा में बात करने लगता है। उत्तम सिंह कहता है उसने कौवे के साथ तीन तांत्रिक प्रयोग किए और वे प्रयोग सफल रहे और कौवा उत्तम सिंह से हिंदी में बात करने लगा। ये सारे प्रयोग केवल पीली आंख वाले कौवे के साथ ही सफल होते हैं। इससे ये तो साफ हो गया कि nilavanti granth में पशु पक्षी की भाषा नहीं, बल्कि वो तांत्रिक प्रयोग है जिन्हें करने से पशु पक्षी साधक की ही भाषा में बात करने लगते हैं। उत्तम सिंह की डायरी के ग्यारहवें पन्ने पर पहला तांत्रिक प्रयोग दिया गया है। वो कुछ इस प्रकार है। पीली आंख वाले कौवे को 21 दिन तक तांबे के बने पिंजड़े में रखना होता है और भेड़ के खून में डूबी हुई एक रोटी दिन छिपते ही खिलानी होती है। 21 दिन बाद उस कौवे को पिंजड़े से बाहर निकाल लें। कौवा नशे में हो जाएगा और एक जगह बैठ जाएगा। फिर एक रत्ती कश्मीरी केसर और छह माशा शहद एक छोटी कटोरी में पानी में घोलकर उस कौवे को पिला दे। इस मिश्रण को पीते ही कौवा आपकी भाषा में आपसे बात करने लगेगा। दूसरा प्रयोग कुछ इस प्रकार है। धनिए के छिलके को उतारकर उनके मगज को भैंस के दूध में खीर की भांति गाढ़ा पकाकर तथा चीनी मिलाकर बर्फी की भांति जमा दे। ऊपर से उसमें थोड़ी सी हल्दी छिड़ककर उस बर्फी को कौवे को खिला दे। कौवा थोड़ी देर के लिए बेहोश हो जाएगा। होश में आते ही वो साधक के साथ साधक की ही भाषा में बात करने लगेगा। उत्तम सिंह ने अपनी डायरी के बारहवें पन्ने पर तीसरा प्रयोग दिया हुआ है। तीसरा प्रयोग काफी खतरनाक प्रयोग है। इस प्रयोग को करने से कौवा साधक का गुलाम बन जाता है और किसी के गले से गहने उड़ाने से लेकर किसी को मौत के घाट उतारने तक के काम उस कौवे से करवाए जा सकते हैं। इसलिए इस वीडियो में हम आपको तीसरा प्रयोग नहीं बताएंगे, क्योंकि तीसरे प्रयोग से प्रकृति का संतुलन बिगड़ सकता है और यही चेतावनी nilavanti granth की भी है। दोस्तों, उत्तम सिंह ने अपनी डायरी के चौदहवें पन्ने पर कौवे की सहायता से किसी भी स्त्री से संभोग करने का प्रयोग बताया है। ये प्रयोग किसी भी स्त्री को साधक के साथ संभोग करने को विवश कर देता है। ये वशीकरण से भी खतरनाक प्रयोग है।
तो क्या है वो प्रयोग जो किसी भी वशीकरण से पांच गुना असरदार है और जो nilavanti granth में ही बताया गया है? जानने के लिए देखिएगा इस वीडियो का अगला भाग जो जल्द ही अपलोड किया जाएगा। धन्यवाद।